lapis lazuli bracelet के लाभ। माना जाता है कि इस खूबसूरत कंगन को पहनने से तीसरी आंख जागृत होती है। चूंकि यह रत्न रॉयल्टी का प्रतिनिधित्व करता है, इस कंगन के पहनने वाले को आत्मखोज और रॉयल्टी की भावना का अनुभव होगा। धनु और तुला राशि के जातकों के लिए यह लाभकारी है। ऐसा माना जाता है कि lapis lazuli आभूषण पहनने से आप मानसिक हमलों से बच जाएंगे। रत्न आभूषण आपके जीवन की शांति और सद्भाव को बढ़ाएंगे। आप इस रत्न की सहायता से आत्मजागरूकता विकसित कर सकते हैं और अपनी आंतरिक सच्चाई की खोज कर सकते हैं। यह एक गहना है जो ईमानदारी और आत्म अभिव्यक्ति को प्रोत्साहित करता है। इस पर बृहस्पति ग्रह का शासन था, इसलिए यदि आपकी कुंडली में इस ग्रह का नकारात्मक प्रभाव है तो आपको यह रत्न धारण करना चाहिए। यह नकारात्मक प्रभावों को निष्क्रिय कर देगा। दरअसल यदि आपका जन्म वृषभ, तुला, धनु या मकर राशि में हुआ है तो आप lapis lazuli रत्न धारण कर सकते हैं। lapis lazuli में कई उपचार गुण हैं। यह सुंदर नील और सोने का रत्न गले और तीसरी आंख के चक्रों को साफ करने के लिए जाना जाता है और इसका उपयोग मानसिक हमलों से बचने के लिए किया जा सकता है। ज्ञान और संचार के लिए तैयार एक पत्थर के रूप में lapis lazuli आपको स्पष्टता, अखंडता और अंतर्ज्ञान से जोड़ने में भी मदद कर सकता है। lapis lazuli यह पत्थर ज्ञान और सशक्तिकरण की तरंगों को बढ़ाता है। यदि आप अपने जीवन में इस ऊर्जा को बढ़ाना चाहते हैं, अर्थात अधिक आत्मशक्तिकरण, तो आपको इसे अपनी बाईं कलाई पर पहनना चाहिए। यदि आपका इरादा दूसरों को शिक्षित और सशक्त बनाना है तो आपको इसे अपनी दाहिनी ओर पहनना चाहिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ लाइक और कमेंट भी करें। मेरी सामग्री को बेहतर बनाने के लिए मुझे फीडबैक दें। धन्यवाद।